31 जूलाई को कैसा रहेगा देश भर में मौसम इस समय देश के आसपास के भागों पर बने प्रभावी मौसमी सिस्टम इस प्रकार है एक चक्रवर्ती हवाओं का क्षेत्र जारखंड और इसके आसपास के भागों पर बना हुआ है इसके अलावा एक पश्चिमी विक्षोब का प्रभाव पहारों पर दिखाई दे रहा है एक अन्य चक्रवर्ती हवाओं का क्षेत्र दक्षन पाकिस्तान के पास देखा जा सकता है मानसून की अक्षेत रफ रेखा राजस्थान, दक्षन उत्तर प्रदेश, जारखंड और पश्चिम बंगाल से होकर गुजर रही है भारतिय मौसम विभाग ने आज और कल देश के कई राज्यों में भारी बारिश की चितावनी दी है जिसमें करनाटका, केरला, उत्तर प्रदेश, जारखंड, पश्चिम बंगाल, उलीज़ा, असम और उत्तराखंड के साथ हिमाचल प्रदेश के कुछ भागों में भारी से बहुत भारी बारिश की संभावना है उत्तर प्रदेश, जारखंड, बिहार और आसपास के भागों में कल मध्यम से तेज बारिश और तुफान की संभावना बनी हुई है पुर्वोत्तर राजियों में अगले दो-तीन दिन मानसून सक्रिय रहेगा इस दोरान कई राजियों में गरज चमक के साथ भारी बारिश की संभावना बन रही है अगले 24-48 घंटों के दोरान जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के कुछ भागों में मध्यम से भारी वर्शा की संभावना बनी हुई है कल से दक्षन और मध्य भारत में अगले 2-3 दिन तक मानसून कमजोर होने की संभावना है आज दक्षन चतिसगर, उलीसा, जारखंड और पश्चिम बंगाल के अधिकांश भागों में तेज बचारें परने की संभावना है कहीं कहीं गरच के साथ मध्यम बारिश भी हो सकती है कल से उत्तर पूर्वी राजस्थान, हर्याना पंजाब, पूर्वी मध्य प्रदेश, दिल्ली एंसी आर और आसपास के भागों में मध्यम से तेज बारिश की संभावना है 31 जुलाई को तमिलनाडू, रोयल सीमा, दक्षनी पश्चिमी मध्य प्रदेश, मराथवादा और तेलंगाना के अधिकांश भागों में बादलों के बीच मौसम साफ रहने की संभावना है